Hello everyone and welcome to Mint Talk India. हम पढ़ रहे हैं आपके NCERT class third math magic का सबसे last chapter rupees and paisa chapter number 14 and this is part 3 video जिसमें हम प्रैक्टिस टाइम से आगे के क्वेश्चंस को पढ़ेंगे। इस चैप्टर के बाकी पार्ट्स के वीडियो लिंक्स आपको इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे या फिर आप क्लास थर्ड मैथ मैजिक का प्लेलिस्ट भी देख सकते हैं Mint Talk India चैनल में। But before we start today's class here is a short introduction about me. तो आज हम शुरू करने जा रहे हैं प्रैक्टिस टाइम से। सबसे पहला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ए। तीन फ्रेंड्स हैं जो एक साथ मिलके एक क्रिकेट बैट और एक बॉल खरीदना चाहते थे। बीना नाम का जो बच्चा था उसके पास rupees forty eight and fifty paisa था। रमन के पास fifty five rupees and fifty paisa था और वेणु के पास थर्टी एट रुपीज़ था। How much money did they have in all? इन तीनों को मिला के कितने पैसे थे इन तीनों बच्चों के पास? तो इसीलिए हमने रुपीज़ और पैसा का कॉलम बनाया। बीना के पास कितने रुपीज़ और पैसा है वो लिखा, रमन के पास क्या है और वेणु के पास क्या है। अब इन तीनों को हम ऐड करेंगे। एडिशन पैसा के कॉलम से स्टार्ट करना है। सबसे राइट साइड से zero plus zero plus zero zero, five plus five is ten, ten plus zero is ten, so ten का ज़ीरो लिखेंगे और वन जाएगा यहाँ पे carry. Eight plus one is nine, nine plus five fourteen, fourteen plus eight twenty two, उसका टू नीचे लिख के टू फिर से carry. Four plus two is six, six plus five eleven, eleven plus three is fourteen, so we will write one four और हमारे पास कितना बना rupees one hundred forty two and zero zero paisa. So all of three have this much money with them. उसके बाद next we have question number B. Hari नाम का एक बच्चा है, वो रेलवे का एक टिकट बुक कराने गया है। तो जब हम रेलवे के टिकट बुक कराने जाते हैं हम कुछ पैसे देते हैं, टिकट का जितना कॉस्ट होता है उतना रख के अंकल हमें बैलेंस मनी बचा हुआ अमाउंट वापस दे देते हैं। तो हरी का जो रेलवे टिकट है उसका कॉस्ट है rupees sixty two and fifty paisa और हरी ने हंड्रेड रुपी का नोट दिया। Now how much money will he get back, मतलब उसे कितना मनी वापस मिलेगा। तो इस हंड्रेड में से हम sixty two rupees and fifty paisa को करेंगे subtract. That will start with paisa column. Right side में ज़ीरो में से ज़ीरो माइनस ज़ीरो, ज़ीरो में से फाइव माइनस नहीं होता तो इस ज़ीरो को कट करके हम लिखेंगे टेन और ये वन कहाँ से आया, नेबर से हमने बोरो किया तो इस ज़ीरो को कट करके नाइन लिखेंगे, इस ज़ीरो को भी कट करके नाइन लिखेंगे एंड फाइनली इस वाले नेबर से ही वन मिलने वाला था इसलिए इस वन को कट करके ज़ीरो लिखेंगे। Now we can subtract, we will remain with five. Nine में से two minus, balance is seven, nine में से six minus, balance is three and zero में से कुछ भी नहीं माइनस तो यहाँ पे कुछ नहीं लिखेंगे। तो हमारे पास बैलेंस मनी बचेगा thirty seven rupees and fifty paisa. Hari will get back with the ticket. उसके बाद हम नंबर सी वाला क्वेश्चन पढ़ते हैं।
Geeta and her friends went shopping, bought things for rupees 58, rupees 37 and rupees 22. Geeta had a 100 rupee note. How much money should she borrow from her friends to pay the bill? तो गीता ने तीन सामान खरीदा, 58 रुपीज़ का, 37 रुपीज़ का और 22 रुपीज़ का। शायद इन तीनों को मिला के उसके पास पैसे कम पड़ रहे थे। She had a 100 rupees note. एक 100 रुपी का नोट उसके पास तो था, उसके पास कुछ पैसे कम पड़ रहे थे और इसीलिए उसने अपने फ्रेंड से बोरो किया। तो क्वेश्चन में यही पूछ रहे कि उसने कितना बोरो किया। तो पहले तो हमें इन तीनों को ऐड करना है और देखना है कि टोटल बिल कितना बन रहा है जितना शॉपकीपर को देना है। So statement we will write, she bought things for rupees 58, 37 and 22. Let us add all these three. 0 plus 0 plus 0 0, 0 plus 0 plus 0 0, 8 plus 7 15, 15 plus 2 is 17, जिसमें से 7 लिख के 1 हम कैरी करेंगे। 5 plus 1 is 6, 6 plus 3 9, 9 plus 2 is 11. So rupees 117 उसका बिल हो रहा था। तो दुकानदार को उसे 117 रुपीस देने हैं और उसके पास 100 रुपीस था, मतलब कि इससे ज़्यादा पैसे ही दुकानदार को देने हैं। और वो कितने ज़्यादा देने हैं, हम 117 से सब्ट्रैक्ट कर देंगे गीता के पास जो 100 रुपी था उससे। Bill amount is 117, money Geeta had is 100. So money borrowed will be equal to, let's do the subtraction. 0 में से 0 माइनस 0, 0 में से 0 माइनस 0, 7 में से 0 माइनस 7, 1 में से 0 माइनस 1 एंड 1 में से 1 minus 0. So money she will borrow is rupees 17. Let us read our next question. एक बहुत बड़ी सी स्टोरी है। सबसे पहले मुंबई न्यूज़ से, children freed from factory. Children को फ्री किया गया एक बहुत बड़े फैक्ट्री से। 10 young children working in a bangle factory were set free today. बच्चों का काम क्या है? खेलना और पढ़ाई करना। क्या उन्हें फैक्ट्री में काम करने के लिए मजबूर करना चाहिए? बिल्कुल भी नहीं। तो 10 ऐसे बच्चों को फैक्ट्री से निकाला गया और उन्हें फ्री कर दिया गया। एक न्यूज़ रिपोर्ट पे यही बात छपी थी। A news reporter and the police found them in sad condition. The factory made the children work very hard and it paid them only rupees 80 a day. एक दिन के लिए सिर्फ रुपीस 80 ही फैक्ट्री के मालिक इन बच्चों को दिया करते थे, एक एक बच्चे को। The children are happy to go back to their homes in their village. They will go to a special school so that they can learn to study like other children of their age. By making children work, the factory tries to save money. अगर इस फैक्ट्री में बड़े लोग काम करते तो क्या बड़े लोग 80 रुपीज़ में काम करने को राज़ी हो जाते? बिल्कुल भी नहीं। लेकिन छोटे बच्चे, मासूम बच्चों को छोटा बच्चा समझ के फैक्ट्री के लोग सिर्फ 80 रुपीज़ देते थे और बहुत ज़्यादा हार्ड वर्क करवा लेते थे। तो चलो देखते हैं कि फैक्ट्री कितना मनी बचा लेता था इन बच्चों से काम करवा के।
बच्चों की जगह अगर कोई बड़ा इंसान काम करता, one older worker that is 20 years के ऊपर का कोई इंसान, उसे कितना मनी मिलता? वन डे के लिए रुपीज़ 513 मिलता फॉर अ डे, मतलब एक दिन के लिए। और उसी जगह पे एक बच्चे को, one child is getting money is rupees eighty a day, मतलब देना चाहिए था 513, दे रहे हैं 8080, कम पैसा दे रहे हैं। कितना कम दे रहे हैं उसके लिए हम सब्ट्रैक्ट करते हैं। और जो कम पैसा दे रहे हैं वो पैसा कौन जमा कर रहा है? फैक्ट्री जमा कर रहा है, फैक्ट्री बचा रहा है उतने पैसे। कितने पैसे बचा रहा है? रुपीज़ 513 से हम 8080 रुपी को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो हमें कितना मिलता है? 433 अ डे। एक दिन में ये फैक्ट्री एक इंसान से छुपकर 433 रुपीस बचा लेता था। तो 10 इंसानों पर फैक्ट्री कितना सेव कर पाएगा? तो यहाँ पे हम कर रहे हैं repeated addition, one percent, two percent, three percent, four percent, five percent, six percent, seven percent, eight percent, nine percent and ten percent. दस लोगों पे 433, 433 करके फैक्ट्री बचा रहा है। दैट मीन्स या तो हम 10 बार उन्हें ऐड कर देंगे या फिर 10 टाइम्स कर रहे हैं ना, तो 10 मल्टीप्लाई कर देंगे। और किसी भी नंबर को 10 के साथ मल्टीप्लिकेशन करना बहुत ईजी है। सेम नंबर हम लिख देते हैं एज इट इज़ 433 और एक ज़ीरो है वो आंसर के साइड में एक ज़ीरो लगा देते हैं और ये कितना बनता है 4330, because ones place, tens place, hundreds place के बाद थाउजेंड्स प्लेस आता है। पढ़ते हैं हमारे टेक्स्ट बुक का सबसे लास्ट टॉपिक, ट्रेन जर्नी। हम सभी ने अपनी ज़िंदगी में ट्रेन की जर्नी तो ज़रूर की है। ट्रेन एक स्टेशन से स्टार्ट होती है, फिर दूसरे स्टेशन में जाके स्टॉप होती है, वहाँ पे लोग चढ़ते हैं। उसके बाद फिर से थोड़ी दूर जाके एक और स्टेशन पे स्टॉप होती है, वहाँ पे भी लोग चढ़ते हैं। ऐसे बहुत सारे स्टेशंस को क्रॉस करते करते फाइनली हम जिस स्टेशन पे उतरने वाले होते हैं वहाँ पे पहुँचती है और हमारा जर्नी पूरा हो जाता है। वैसे ही ये जो ट्रेन है जिसके बारे में हम पढ़ रहे हैं, ये ट्रेन कहाँ से जाती है? From New Jalpaiguri to Guwahati. New Jalpaiguri is in West Bengal and Guwahati is in Assam. तो ये ट्रेन न्यू जलपाईगुड़ी से गुवाहाटी जा रही है एंड ऑन इट्स वे, मतलब उसके जर्नी के रास्ते में क्या-क्या स्टेशन आते हैं? It stops at New Mal station, Alipurduar station and Goalpara stations. अब लोगों को बीच-बीच के स्टेशंस में भी उतरना होता है, तो रेल टिकट खरीदने का जो कॉस्ट होता है इसीलिए वो अलग-अलग होता है। जो नज़दीक के स्टेशन में जाएगा वो कम पैसे देगा और जो दूर के स्टेशन में जाएगा वो ज़्यादा पैसे देगा ट्रेन टिकट के लिए। तो हमारे फर्स्ट कॉलम में लिखा है distance from New Jalpaiguri to the destination station in kilometre, ये सभी किलोमीटर में है।
सेकेंड कॉलम में स्टेशन लिखा है, मतलब न्यू जलपाईगुड़ी से न्यू माल कितने दूरी पे है, न्यू जलपाईगुड़ी से अलीपुरद्वार कितने दूरी पे है, न्यू जलपाईगुड़ी से गोलपाड़ा कितनी दूरी पे है, और उस जगह पे अगर कोई उतर रहा है तो उसे कितने रुपीस का इन रुपीस फेयर, मतलब कितने रुपीस का टिकट उसे खरीदना है, वो प्राइस लिखा है। तो न्यू माल क्योंकि सबसे नज़दीक का स्टेशन है, ट्वेल्व rupees and fifty paisa देना है। अलीपुरद्वार में जाने के लिए थोड़े और ज़्यादा पैसे, गोलपाड़ा में देने के लिए थोड़े और ज़्यादा पैसे and Guwahati rupees sixty two and fifty पैसे, सबसे ज़्यादा पैसे देने पड़ेंगे। Now our question is find the distance number A from New Mal to Guwahati. तो इस क्वेश्चन को समझाने के लिए मैंने यहाँ पे सभी स्टेशंस के नाम लिख लिए हैं। सबसे पहले क्वेश्चन में देखिए जलपाईगुड़ी से गुवाहाटी का क्या डिस्टेंस है, वो हमारे टेबल में ही गिवन है। Distance from Jalpaiguri to Guwahati is 495। तो यहाँ से लेकर यहाँ जाने के लिए 495 किलोमीटर डिस्टेंस कवर करना होता है। उसके बाद यहाँ से यहाँ तक सिर्फ अगर मैं जाना चाहूँगी तो मुझे five seven fifty seven kilometre cross करना है। हमें फाइंड करना है distance from New Mal to Guwahati, मतलब इस वाले स्टेशन से यहाँ से लेकर यहाँ तक, इस वाले स्टेशन तक कितना डिस्टेंस है। तो पूरे डिस्टेंस में से अगर मैं सिर्फ इतना डिस्टेंस को सब्ट्रैक्ट कर लूँगी तो मुझे ये वाला डिस्टेंस मिल जाएगा, correct. So our first statement, distance from New Jalpaiguri to Guwahati 495 kilometre, distance from New Jalpaiguri to New Mal 57 kilometre. So distance from New Mal to Guwahati is 495 minus 57 kilometre. सबसे पहले वंस प्लेस का सब्ट्रैक्शन, 5 में से 7 माइनस नहीं होता, 5 को कट करके 15 और ये हमने नेबर से बोरो किया, 9 को कट करके 8, तो 15 में से 7 minus, that is after 7 we will count 8 9 10 11 12 13 14 15, हम 8 पे पहुंचते हैं। We will write 8 here. Tens place में 8 में से 5 subtract, after 5 6 7 8 we will reach at 3। उसके बाद हंड्रेड्स प्लेस पे 4 के साथ कुछ भी नहीं subtract, we will write 4। So our answer is 438 kilometre. Next question is distance between New Mal to Goalpara. तो न्यू जलपाईगुड़ी से गोलपाड़ा अगर हमें जाना है तो हमें टोटल 366 किलोमीटर जाना पड़ेगा, और वहीं पे जलपाईगुड़ी से अगर मैं सिर्फ न्यू माल तक जाऊंगी तो मुझे जाना है यहाँ पे 57 किलोमीटर। तो अब मैं अगर न्यू माल से गोलपाड़ा के बीच का इतना डिस्टेंस निकालना चाहूँगी तो क्या करना है, पूरे में से इस 57 को हम कर देंगे सब्ट्रैक्ट। तो आंसर स्टेटमेंट में हम पहले न्यू जलपाईगुड़ी से गोलपाड़ा का डिस्टेंस लिखेंगे, न्यू जलपाईगुड़ी से न्यू माल का डिस्टेंस लिखेंगे और फिर फाइनल स्टेटमेंट में न्यू माल से गोलपाड़ा का डिस्टेंस है 366 माइनस 57 किलोमीटर।
वंस प्लेस का सब्ट्रैक्शन फर्स्ट, 6 में से 7 माइनस नहीं होता, कट करके हम लिखेंगे 16, नेबर को कट करके 6 को कट करके हम लिखेंगे 5। 16 minus 7 that is after 7 up to 16, 8 9 10 11 12 13 14 15 16, it is 9, we will write 9। Tens place पे 5 में से 5 माइनस 0, हंड्रेड्स प्लेस पे 3 में से कुछ भी नहीं minus, we will write 3। So our answer is 309 kilometre. Next question is distance between Alipurduar to Guwahati. New Jalpaiguri से गुवाहाटी कितना डिस्टेंस है? 495 किलोमीटर। अब न्यू जलपाईगुड़ी से अलीपुरद्वार कितना डिस्टेंस है? 175 किलोमीटर। हमें निकालना है अलीपुरद्वार से गुवाहाटी का कितना डिस्टेंस है। तो पूरे में से अगर हम इतना को सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो हमें मिल जाएगा कि अलीपुरद्वार से गुवाहाटी का कितना डिस्टेंस है। So answer statement we will write distance from New Jalpaiguri to Guwahati, distance from New Jalpaiguri to Alipurduar. So distance from Alipurduar to Guwahati is 495 minus 175. 5 में से 5 minus 0, 9 में से 7 minus, that is after 7, 8 and 9 हमारे पास 2 बचता है। 100 प्लेस पे 4 में से 1 माइनस हमारे पास 3 बचेगा। So 320 kilometer is our answer. Next is distance between New Mal to Alipurduar. New Jalpaiguri से अलीपुरद्वार अगर हमें जाना है हम 175 किलोमीटर जाएंगे और वहीं पे न्यू जलपाईगुड़ी से न्यू माल अगर जाना है हमें जाना है 57 किलोमीटर। तो इस पूरे में से अगर हम सिर्फ इतना सब्ट्रैक्ट कर देंगे, मतलब न्यू जलपाईगुड़ी से न्यू माल का डिस्टेंस सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो हमें मिल जाएगा कि न्यू माल से अलीपुरद्वार का बीच में कितना डिस्टेंस है। So first statement, distance from New Jalpaiguri to Alipurduar, distance from New Jalpaiguri to New Mal. So the distance from New Mal to Alipurduar is 175 minus 57 kilometre. Subtraction करने के बाद हमें मिलता है 118 किलोमीटर आंसर। और उसके बाद लास्ट वाला है distance from Goalpara to Guwahati. तो हमें जाना है गोलपारा से गुवाहाटी तक। सबसे पहले न्यू जलपाईगुड़ी से अगर हम गुवाहाटी जाएंगे तो 495 किलोमीटर जाएंगे और अगर हमें न्यू जलपाईगुड़ी से गोलपाड़ा तक ही जाना है तो हम जाएंगे 366 किलोमीटर। तो पूरे जर्नी के डिस्टेंस में से अगर हम इतना सा माइनस कर देते हैं तो हमें ये वाला डिस्टेंस मिल जाएगा। Answer statement, distance from New Jalpaiguri to Guwahati 495, distance from New Jalpaiguri to Goalpara 366 kilometer. So the distance from Goalpara to Guwahati is 495 minus 366 kilometer. Subtraction करने के बाद हमें मिलता है 129 किलोमीटर आंसर। आफ्टर that हमें टिकट का कॉस्ट फाइंड करना है। Find the cost of the tickets. Number A is Bhupen is going from New Jalpaiguri to Alipurduar. What is the cost of his ticket? तो न्यू जलपाईगुड़ी से अलीपुरद्वार जाने के लिए 28 रुपीस लगता है, ये टेबल में ही दिया है। We will write cost of the ticket is rupees 28। Next is Indira has to go from New Jalpaiguri to Goalpara. How much does she pay for the ticket? तो न्यू जलपाईगुड़ी से गोलपाड़ा जाना है और टिकट का कॉस्ट 49 रुपीज़ एंड 50 पैसा है। So cost of the ticket is 49 rupees and 50 paisa. Number C is Debu, Shoma and Gobind are going. तीन बच्चे जा रहे हैं अब from New Jalpaiguri to New Mal. What amount will they pay for 3 tickets? तो एक टिकट का कॉस्ट न्यू जलपाईगुड़ी से न्यू माल जाने के लिए है 12 रुपीज़ 50 पैसा। तीन टिकट खरीदने के लिए तीन बार हमें इन्हें ऐड करना है। 0 plus 0 plus 0 0, 5 plus 5 is 10, 10 plus 5 is 15, 1 हो जाएगा कैरी और डॉट डॉट के नीचे ही ठीक हमें डॉट लगाना है। 2 plus 1 is 3, 3 plus 2 is 5, 5 plus 2 7, 1 plus 1 2, 2 plus 1 3। Total बनता है 37 rupees and 50 paisa. Addition करने के बजाय हम 12 रुपीज़ 50 पैसा को 3 के साथ मल्टीप्लाई भी कर सकते हैं और वो हम कैसे करते हैं, जस्ट राइट 1250, नीचे 3 लिख के as usual multiply, that is पहले वंस प्लेस से ones place, 0 multiply by 3 is 0, उसके बाद टेंस प्लेस का मल्टीप्लिकेशन 5 3 ज़ा 15, तो 15 का 5 लिख के 1 हो जाएगा कैरी। Now hundreds place, 2 3 ज़ा 6, 6 प्लस 1 इज़ 7, उसके बाद थाउजेंड्स प्लेस का मल्टीप्लिकेशन 1 3 ज़ा 3। इसके बाद हमें देखना है कि कितने डिजिट के पहले यहाँ पे डॉट लगा है, एक और दो डिजिट के पहले, तो आंसर में भी हमें राइट साइड से एक और दो डिजिट के पहले यहाँ पे लगाना होता है डॉट। वही मिल गया ना 37 rupees 50 paisa. So our answer for 3 tickets they will pay rupees 37 and 50 paisa. Last question, they give a rupees 50 note for the tickets. How much money will they get back? 50 rupees का नोट में से टिकट का कॉस्ट तो कम है, rupees 37 and 50 अंकल रख लेंगे, तो ये बैलेंस कितना वापस करेंगे, 50 में से हमें सब्ट्रैक्ट करना है 37.50। तो क्योंकि 50 रुपी के साथ पैसा कुछ नहीं है तो हम 0 0 लिखेंगे, इसमें से 37 रुपीज़ एंड 50 को हम सब्ट्रैक्ट करेंगे। 0 में से 0 माइनस 0, 0 में से 5 माइनस नहीं होता, 0 को कट करके 10 और ये 1 हम बोरो करेंगे इधर से, 0 को कट करके 9 और 5 को कट करके 4, क्योंकि इस 0 ने भी तो अपने ही नेबर से लिया होगा। तो 10 में से 5 माइनस 5 बचेगा, 9 में से 7 माइनस 2 बचेगा, 4 में से 3 माइनस 1 बचेगा। तो अंकल वापस करेंगे 12 rupees and 50 paisa. So that was the last question of your textbook. Hope you have understood this full chapter very well. All the very best for your final exams. हम फिर मिलेंगे next session में, that is with class 4 mathematics. So stay tuned, we'll meet very soon. Thank you very much. Bye bye.